अगर आप तेज चलना चाहते हैं तो अकेले चलिए, लेकिन अगर आप दूर तक चलना चाहते हैं तो साथ चलिए। ratan tata की ऐसी अनमोल बातें दशकों तक हम सभी को इंस्पायर करती रहेंगी। किसी बिजनेसमैन के लिए इतनी लोकप्रियता बहुत कम देखने को मिलती है जैसी हमने ratan tata के लिए देखी। उन्होंने अपने व्यवहार, विनम्रता, सादगी और सोच से लोगों के दिल में एक खास जगह बनाई। 1991 में जब भारत में एलपीजी रिफॉर्म्स लाए गए, उसी साल ratan tata ने टाटा ग्रुप्स का नेतृत्व संभाला और 1991 से 2012 तक इनके लीडरशिप में कंपनी का रेवेन्यू करीब 40 गुना से ज्यादा और प्रॉफिट लगभग 50 गुना इंक्रीज हुआ। इन्होंने बहुत से इंपॉर्टेंट एक्विजिशंस के माध्यम से टाटा ग्रुप को एक इंडिया सेंट्रिक कंपनी से ग्लोबल बिजनेस में तब्दील कर दिया। इनकी महान सोच का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि जब उन्होंने बारिश में बाइक पर चार लोगों के परिवार को जाते देखा तो नैनो कार का आइडिया आगे रखा ताकि ऐसी फैमिलीज को एक सुरक्षित और किफायती विकल्प मिल सके। ratan tata भले ही हमारे बीच नहीं है, लेकिन उनकी विरासत हमेशा कायम रहेगी। क्या Europe को इन छोटी-छोटी कंट्रीज को मिलाकर अमेरिका जैसा एक बड़ा देश नहीं बना लेना चाहिए था? अगर देखें तो USA और Europe के ज्योग्राफिकल एरिया में ज्यादा अंतर नहीं है और पूरा Europe मिलकर अमेरिका से थोड़ा ही बड़ा है। जहां अमेरिका में टोटल 50 स्टेट्स हैं, वहीं Europe में 40 से ज्यादा देश हैं। लेकिन जहां अमेरिका में सभी स्टेट्स एक जैसा कल्चर शेयर करते हुए मोस्टली एक अमेरिकन इंग्लिश लैंग्वेज यूज करते हैं, वहीं ये बात Europe पर लागू नहीं होती। Europe में अलग-अलग देशों का एक लंबा इतिहास है और बहुत से देश की अपनी अलग-अलग संस्कृति, भाषा और पहचान है। इस वजह से वहाँ नेशनलिस्टिक सेंटिमेंट्स काफी स्ट्रांग है। यूरोपियन कंट्रीज के बीच इकोनॉमिक डिफरेंसेस भी बहुत हैं, जहाँ कुछ देश दूसरों की तुलना में अधिक डेवलप है और उनकी इकोनॉमी भी रिलेटिवली काफी स्टेबल है। इससे फाइनेंशियल कंट्रीब्यूशन और बेनिफिट्स को लेकर भी तनाव और असहमति हो सकती है। साथ ही कई यूरोपियन कंट्रीज के पॉलिटिकल सिस्टम और आइडियोलॉजीज भी काफी अलग है, जिससे ये एक यूनिफाइड गवर्नमेंट स्ट्रक्चर के लिए शायद ही कभी एग्री होंगे। समोसा और चिप्स असली कल्प्रिट है diabetes के। बता दें इंडिया को वर्ल्ड का diabetes कैपिटल कहा जाता है क्योंकि यहाँ लगभग 101 मिलियन लोग diabetes से पीड़ित हैं और 136 मिलियन लोग प्री diabetes के शिकार हैं, जिन्हें diabetes होने का रिस्क काफी हाई है। अगर इन दोनों नंबर्स को मिलाया जाए तो ये ब्राजील की पूरी आबादी से ज्यादा है, जो दुनिया की सेवेंथ सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश है। ICMR की एक रिसेंट स्टडी के अनुसार उन खाद्य पदार्थों से diabetes का खतरा बढ़ता है जिनमें एजेस यानी एडवांस ग्लाइकेशन एंड प्रोडक्ट्स की मात्रा अधिक होती है। ये तब क्रिएट होता है जब प्रोटीन और शुगर हाई टेम्परेचर पर मिलते हैं। इस कैटेगरी में अधिकतर जंक फूड आते हैं जैसे समोसा, पकोड़े, फ्रेंच फ्राइज, चिप्स और यहाँ तक कि केक जैसे बेक्ड प्रोडक्ट्स। 50% से ज्यादा बच्चे रोजाना पैकेज जंक फूड खाते हैं, जिससे बच्चों में भी diabetes के मामले बढ़ने की संभावना बढ़ रही है। इसलिए त्यौहार के मौसम में खाने के सिलेक्शन पर ध्यान जरूर दें और साथ ही साथ गवर्नमेंट को भी जंक और पैकेज्ड फूड के लिए रूल को और स्ट्रिक्ट करने की जरूरत है।